तो दोस्तों गोल्ड के अंदर जो है वो लास्ट वीक के अंदर जो है वो ऊपर नीचे की मूवमेंट थी, बहुत ही बढ़िया जो है वो हमारे सपोर्ट टारगेट ने कामकाज किया था, जो हमने लास्ट वीक के अंदर भी डिस्कशन किया था कि इक्यावन तीन सौ के आसपास रेजिस्टेंस है, तो वहाँ पर ही जो है वो उसको रेजिस्टेंस मिला है। हम जो है वो अगली एक्सपायरी के बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों, तो आप जो है वो खास ध्यान रखें। पहले सपोर्ट की बात कर लेते हैं, फिर बात करेंगे उसके टारगेट के ऊपर। तो पहला जो हमारा सपोर्ट रहेगा, तो हमारा सपोर्ट जोन अगर ये ब्रेक करता है इक्यावन हज़ार एक सौ पचहत्तर से इक्यावन हज़ार सौ के आसपास का, तो पचास हज़ार नौ सौ पचास का लेवल जो है वो देखने को मिल सकता है। उसके नीचे अगर हम चलते तो पचास हज़ार सात सौ पचास, पचास हज़ार चार सौ पच्चीस और पचास हज़ार पाँच सौ के जो लेवल है दोस्तों, टाइपिंग मिस्टेक है दोस्तों, करेक्ट कर दिया, पचास हज़ार का जो लेवल है वो हमें देखने को मिल सकता है। तो नौ सौ पचास, सात सौ पचास, चार सौ पच्चीस और पचास हज़ार का जो लेवल है वो हमें देखने को मिल सकता है। अगर इक्यावन हज़ार एक सौ का जो सपोर्ट जोन है, जो कि काफ़ी बढ़िया सपोर्ट ले रहा है वहाँ पर, अगर ये ब्रेक करता है तो हमें थोड़ा सा करेक्शन और देखने को मिल सकता है। अब हम बात कर लेते हैं उसके रेजिस्टेंस के ऊपर। तो हमारा रेजिस्टेंस जो है दोस्तों इक्यावन हज़ार तीन सौ से लेके तीन सौ पचास का एरिया, अगर हम ये ऊपर की तरफ काट पाते हैं तो इक्यावन हज़ार पाँच सौ का लेवल देखने को मिल सकता है। उसके ऊपर इक्यावन हज़ार सात सौ और इक्यावन हज़ार नौ सौ पच्चीस से बावन दो सौ का जो लेवल है वो देखने को मिल सकता है। बहुत सारे दोस्त को जो है वो ये परेशानी रहती है कि पहले बाय करें या सेल। तो सिंपल दोस्तों फंडा बता देता हूँ कि अगर हम पहले सपोर्ट जोन को ब्रेक करते हैं मंडे ट्यूसडे कभी भी, अगर हम पहले सपोर्ट जोन को ब्रेक करते हैं तो नीचे के लेवल जो है वो हमें देखने को मिल सकते हैं, और अगर पहले रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करने में कामयाब होते हैं तो ऊपर के लेवल जो है वो हमें ध्यान में रखने चाहिए। ठीक है, अगर सपोर्ट जोन ब्रेक करता है तो फिर रेजिस्टेंस का जो हायर साइड है तीन सौ पचास वो हमारा जो है वो एस एल बन सकता है। और अगर पहले रेजिस्टेंस जोन जो है वो ब्रेक करे ऊपर चल पड़ता है तो इक्यावन हज़ार एक सौ मतलब सपोर्ट जोन जो है वो हमारा एस एल बन सकता है। तो ऐसे जो है वो दोस्तों हमें ये लेवल को रीड करना चाहिए। ये मेरे जो है वो एनालिसिस है वो मैंने आपके सामने रखी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। ऐसे ही सपोर्ट टारगेट सीखने के लिए नीचे दोस्तों लिंक दिया गया है ऑनलाइन कैंडल स्टिक कोर्स का, जिसके अंदर आपको कैंडल पैटर्न सीखने को मिलेंगे और कहां पर सपोर्ट कहां पर टारगेट लगाए वो भी आपको सीखने को मिलेंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें दोस्तों। Thanks for watching this video.